हमें चार लाख तेईस हजार दो सौ पिचहत्तर को निकटतम हजार तक पूर्ण संख्या बनाना है। मैं इसे यहाँ फिर से लिखता हूँ, चार लाख तेईस हजार दो सौ पिछहत्तर। अब यहाँ हजार के स्थान पर तीन है। यदि हमें ऊपर की तरफ निकटतम हजार तक पूर्ण संख्या बनानी है तो हम चार लाख चौबीस हजार तक जाएँगे, और यदि हमें नीचे या पीछे की तरफ निकटतम हजार की पूर्ण संख्या बनानी है तो हम चार लाख तेईस हजार तक जाएँगे। हम दो सौ पिछहत्तर को छोड़ देते हैं, चार लाख तेईस हजार। तो हमारे पास ये विकल्प हैं, ऊपर की तरफ पूर्ण संख्या चार लाख चौबीस हजार या नीचे की तरफ पूर्ण संख्या चार लाख तेईस हजार होगी। इसे समझने के लिए हम तीन के दाएँ तरफ के अंक को देखें तो यहाँ दो है। यदि यह पांच या इससे बड़ा है तो ऊपर की ओर पूर्ण संख्या बनाएँगे। यदि यह पांच से छोटा है तो नीचे की ओर पूर्ण संख्या बनाएँगे। दो निश्चित रूप से पांच से छोटा है तो हम नीचे की तरफ पूर्ण संख्या बनाएँगे, तो यह है चार लाख तेईस हजार। हमें उत्तर मिल गया है, लेकिन थोड़ा अच्छी तरह से समझने के लिए करते हैं। इसकी कल्पना संख्या रेखा पर भी कर सकते हैं। यदि हम एक एक हजार आगे बढ़ेंगे तो हमारे पास होगा चार लाख बाईस हजार, चार लाख तेईस हजार, यहाँ चार लाख चौबीस हजार और यहाँ चार लाख पच्चीस हजार। अब चार लाख तेईस हजार दो सौ पिछहत्तर लगभग यहाँ पर होगा। निकटतम हजार तक पूर्ण संख्या बनाने के लिए हमें इसके और इसके बीच चुनना है। हम देखते हैं कि यह चार लाख चौबीस हजार के मुकाबले चार लाख तेईस हजार के निकट है, इसलिए हम इसे यहाँ पूर्ण संख्या बनाते हैं। यहाँ हमने उन नियमों का प्रयोग किया है जो हमने जाने हैं।